Story with Arun सुन रहे आप तमाम श्रोता सब में मैं Arun giri की तरफ से प्यार भरा नमस्कार। आदरणीय श्रोता, अभी आप लोग सुन रहे हैं यूट्यूब का Story With Arun चैनल और मैं हूं आप सभी का हर पल का आरजे दोस्त Arun giri। उपस्थित हूं एक बार फिर से Thriller Novel सीरीज विशेषांक के साथ। जी हाँ फ्रेंड्स, आज से आप लोग Story With Arun पर Thriller Novel सीरीज भी सुनेंगे, जिसके अंतर्गत हर एक हफ्ते एक बहुत ही दिलचस्प सस्पेंस और थ्रिलर उपन्यास आप लोगों को मैं सुनाऊंगा। इसी क्रम में आज से मैं शुरू कर रहा हूं एक बहुत ही ज़बरदस्त सस्पेंस और थ्रिलर उपन्यास, जिसका नाम है aatank ke badal। इसी उपन्यास को आज से आप लोग Story With Arun पर सुनेंगे। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल के बटन पर क्लिक कीजिएगा, ताकि जब भी इस चैनल पर मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए फ्रेंड्स, अब ज़्यादा देर नहीं करते और Story With Arun पर आप लोगों को मैं सुना रहा हूं एक बहुत ही ज़बरदस्त सुपरहिट ब्लॉकबस्टर सस्पेंस और Thriller Novel, जिसका नाम है aatank ke badal। सुनिए इसी उपन्यास की पहली एवं इसकी प्रीमियर एपिसोड आरजे Arun के साथ। धर्मपुरे जैसे बदनाम इलाके का ये निहायत ही घटिया बार था। ये दूसरी बात थी कि इस इलाके में यही बार किसी फाइव स्टार होटल से कम नहीं था। भीतर प्रवेश करते ही बहुत बड़ा हॉल था, जहां कुर्सियां और टेबल लगा रखी थी। पीने वाले बोतलों और शीशों के गिलास सहित जमे बैठे थे। किसी शरीफ व्यक्ति का तो यहाँ मतलब ही नहीं था। ये सब शहर के छठे हुए बदमाश थे। शहर में होने वाले सत्तर प्रतिशत जुर्मों की जड़ इसी धर्मपुरे में थी। हर मुजरिम इस इलाके में आकर खुद को सुरक्षित समझता था। बार में एक तरफ केबिन बने हुए थे, जहां दरवाजों के स्थान पर गाढ़े रंग का हरा मैला मोटा सफेदी लटक रहा था, सा सफेद सा पर्दा लटक रहा था। बार के केबिन बड़े-बड़े दादाओं के लिए ही आरक्षित रहते थे। पिछले कुछ दिनों से इस बार में बिल्कुल नया चेहरा नजर आ रहा था। उम्र कोई चालीस के आसपास होगी। सूखा, पतला और लंबा, गालों में गड्ढे पड़े हुए थे, तीखी नाक और चालाकी से भारी चमकती आंखें। सिर के बाल आधे सफेद और आधे काले थे। क्योंकि वो सब आधा इंच लंबे थे, इसलिए बेतरतीब से फैले हुए थे। बदन पर अक्सर काली पैंट और चार खानों वाली कमीज दिखाई देती थी। सस्ती सी सिगरेट का पैकेट और माचिस हमेशा उसके बाएं हाथ में दबा रहा था। ये जुदा बात थी कि उसे कभी कभार ही सिगरेट पीते हुए देखा जाता। पहले दिन तो ये हाल के एक कोने में टेबल पर बैठा हॉल में निगाह दौड़ाता रहा। करीबन वो चार घंटे वहां बैठा होगा और इन चार घंटों में उसने सिर्फ एक पैग शराब का ही पिया। इस बीच न तो वो किसी से बोला और न ही किसी ने आकर उससे बात करने की चेष्टा की, सिवाय वो वेटर के। फिर रात के साढ़े बारह बजे वो उठा और बाहर निकल गया। अगली रात नौ बजे वो फिर आया और कल वाली जगह पर ही बैठकर हॉल में निगाह दौड़ाने लगा। आधे घंटे से ज़्यादा टेबलें भरी हुई थी और वो जानता था कि घंटे भर में ये सारी जगह नामी गिरामी बदमाशों से भर जाएंगी। लगभग डेढ़ घंटे के पश्चात उसने वो वेटर को शराब का पैग लाने को कहा। पैग आने पर वो धीरे धीरे चुस्कियाँ लेने लगा। आधे घंटे में कहीं जाकर पैग समाप्त हुआ तो उसने सिगरेट सुलगाकर कस लिया। फिर इस तरह कस लेने लगा कि सिगरेट ज़्यादा देर तक चले। एकाएक वो संभाल कर बैठ गया। कुछ दूर टेबल के गिर्द पड़ी कुर्सियों पर पांच व्यक्ति शराब बैठे शराब पी रहे थे कि सहसा एक उठकर उसकी तरफ बढ़ने लगा। आने वाला पैनी निगाहों से उसे देख रहा था। वैसी ही निगाहों से वो भी उसे देखने लगा। वो आकर उसकी टेबल के पास रुक गया। हाथ में शराब का गिलास मौजूद था जिसे वो आते समय अपने टेबल से उठाता लाया था। कल तुझे पहली बार देखा था और आज दूसरी बार। आने वाले आने वाला होठ सिकोड़ कर बोला, कौन है तू? तुम्हारी तरह शरीफ इंसान हूं। वो शांत भाव से कह उठा। मैंने तुझसे पूछा है कौन है तू? इस बार उसका स्वर उखड़ गया। ज्यादा हीरो बनने की कोशिश ना कर, वरना वरना तू मुझे उठाकर बाहर फेंक देगा। नहीं, ऐसा घटिया काम मैं नहीं करता। कहने के पश्चात उसने एक ही सांस में गिलास खाली करके टेबल पर रखा और जेब से करारी वाला चाकू निकालकर उसका फल खोला और उसके चेहरे के सामने लहरा कर बोला, अब समझा?
चाकू देखकर उसके चेहरे पर क्षण भर के लिए घबराहट के भाव आए, फिर तुरंत ही संभल गया। उसकी आंखों की पुतलियां बता रही थी कि उसका जेहन बहुत तेजी से काम कर रहा है। तभी चाकू वाले के अन्य चार साथी भी वहां पहुंचे। वो सब इस अंदाज से खड़े हो गए कि उनके बीच वो थिरक कर रह गया, परंतु अपनी भरपूर कोशिशों के कारण वो लापरवाही से कुर्सी पर ही जमा रहा। उसने आने वाले अन्य चारों पर निगाह डाली, फिर उंगलियों में फंसी सिगरेट को शराब के खाली गिलास में डाल दिया, जो कि क्षण भर तड़प कर बुझ गई। चाकू जेब में रख ले बेटे, उसने अपने स्वर में आत्मविश्वास भर कर कहा। मेरे पास भरा हुआ रिवॉल्वर है। साला धमकी देता है, एक ने क्रोध भरे स्वर में कहा। जब तक तेरा रिवॉल्वर बाहर आएगा तब तक ये चाकू तेरे पेट में घुसकर पीठ के रास्ते से बाहर निकल आएगा। अगर इतना ही भरोसा है तो तू चाकू चला सकता है। कहते हुए क्षण भर के लिए उसकी आंखों में भय आया, लेकिन उससे पहले ही गोली तेरी खोपड़ी को फाड़ कर रख देगी। शायद तुझे नजर नहीं आ रहा कि मेरी उंगली रिवॉल्वर के ट्रिगर पर है और उसमें छह गोलियां भरी हुई है। सबने हैरानी से उसके हाथों को देखा जो कि खाली टेबल पर पड़े थे। तुम्हारे हाथ तो खाली है, तीसरे ने आश्चर्य से कहा। अपनी अपनी समझ का फेर है, वो अजीब से स्वर में बोला। तुम जैसे बहुत से मेरे हाथों मर चुके हैं जिन्होंने मेरे हाथों को खाली समझा। वो पांचों एक दूसरे का चेहरा देखने लगे। इधर उधर से कुर्सियां खींच लो और यहीं बैठ जाओ, वो फौरन बोला। सराफत से पूछोगे सराफत से पूछोगे तो हर बात का जवाब मिलेगा, नहीं तो। पांचों ने फौरन निर्णय किया। चाकू वाले ने चाकू बंद करके जेब में डाला। फिर उन्होंने अन्य टेबलों से कुर्सियां उठाकर वहां लगाई और वहीं जम गए। एक पहले वाली टेबल से शराब की बोतल और गिलास उठा लाया। शराब गिलासों में पड़ी और महफिल गर्म हो उठी। उसके गिलास में भी शराब डाल दी गई। ये सब देखकर उसके चेहरे पर राहत के भाव आ गए। आंख विजयी पूर्ण मुस्कान से चमक उठी। अब कहो गुरु, तुम चीज क्या हो? एक ने उत्सुकता से पूछा। कहां से आए हो? अब तक कौन कौन से गुल खिला चुके हो?
उसकी थोड़ी सी गर्दन अकड़ गई, थोड़ी सी छाती फूल गई। उसने ऐसी निगाहों से सबको देखा जैसे सब बिना उसकी इजाज़त के यहाँ आ बैठे हो। मेरा नाम ही मेरा परिचय है। क्या नाम है तुम्हारा? सोहन लाल। दो पल वहां पर चुप्पी छाई रही। हम समझे नहीं, तुम किस सोहन लाल की बात कर रहे हो? कहने वाले के चेहरे पर उसकी कठोर निगाहें जम गई। फिर अगले ही पल उसका हाथ चला और कहने वाले के गाल पर जा पड़ा। चटाक, हरामजादे, एकाएक सोहन लाल गुर्राया। अंडरवर्ल्ड के कितने सोहन लाल भरे पड़े हैं जो मुझे अपना परिचय देना पड़ेगा। आंखें फाड़ कर देख, बंबई का मशहूर गैंगस्टर सोहन लाल तेरे सामने बैठा है। उसके इन शब्दों के साथ ही वहां सबको जैसे सांप सूंघ गया। हर किसी की हालत ऐसी हो रही थी जैसे उन्हें शेर के पिंजरे के भीतर फेंक दिया गया हो। हाथों में पकड़े शराब के गिलास से घूंट भरना भूलकर सूख रहे होठों को जीभ से गीला करने लगे। गालों में खुश्की पूर्ण कांटे चुभ रहे थे। तभी जैसे उन्हें होश आया। सबने हाथों में पकड़े शराब के गिलास खाली किए और गहरी गहरी सांस लेने लगे। ए, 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 क, क, बा, क, कहूँ उस्ताद, बुरा तो नहीं मानोगे? कहो। सोहनलाल कहने वाले को उखड़ी निगाहों से देखने लगा। कहने के पूर्व उसके चेहरे पर हिचकिचाहट के भाव उभरे। उस्ताद, वो सूखे होठों पर जीभ फेर कर बोला, आज से करीब दो महीने पहले तुम्हारे गैंग की टक्कर बंबई पुलिस से हो गई थी और पुलिस ने तुम्हारे सारे गैंग को मारकर तुम्हें भी मार गिराया था। तुम्हारे मर की तस्वीर देश भर के सारे अखबारों में छपी थी। मैं तुम्हारे सामने बैठा हूं ना। सोहनलाल होठ खींच कर बोला, हाँ, तो फिर वो सब बातें भूल जाओ जो अखबार में छपी थी। सोहनलाल को मारना पुलिस वालों के बस का बात नहीं। वो सब मेरी ही चाल थी जो कामयाब रही। अब कानून की निगाहों में मैं मरा हुआ हूँ और हकीकतन जिंदा हूँ, तुम्हारे सामने हूँ। एक बार फिर वहां पे तीखा सन्नाटा छा गया। उस्ताद, गिलास तो खाली करो। सोहनलाल ने भौहें सिकोड़ कर कहने वालों को देखा जो खीसे निसेर रहा था। फिर उसने ऐसे गिलास उठाया जैसे बहुत बड़ा एहसान कर रहा हो। तत्पश्चात एक बूंद भरने के पश्चात बुरा समूह बनाते हुए गिलास नीचे रख दिया। क्या हुआ उस्ताद?
बहुत घटिया शराब है, बिल्कुल स्पिरिट की तरह। माफ़ करना उस्ताद, हमें ध्यान नहीं रहा, अभी बढ़िया माल लेकर आता हूँ। कहने के बाद साथ उठा और तेज कदमों से बार का बार काउंटर की तरफ बढ़ गया। मेरी गलती माफ़ कर देना उस्ताद, मैंने तुम पर चाकू खोल दिया था। चाकू वाला सिर झुका कर पश्चात पश्चाताप भरे स्वर में बोला, गलती तब होती जब तुम चाकू चला देते, इस समय माफ़ी मांगने के लिए भी जिंदा ना होते। सोहनलाल ने अपना स्वर खतरनाक बनाकर कहा, लेकिन उस्ताद तुम दो महीने कहाँ रहे? दूसरे ने पूछा। पुलिस की निगाहों से बचने के लिए अंडरग्राउंड हो गया था। उसके बाद बंबई से सैकड़ों मील दूर यहाँ प्रकट हो गया। ये तो बहुत अच्छा किया उस्ताद, नहीं तो हमारी किस्मत में कहाँ था कि आप जैसे नामी और खतरनाक गैंगस्टर के साथ बैठकर शराब पीते। सोहनलाल की छाती फूल गई। वक्त वक्त की बात है, अगर कभी बंबई में मिले होते तो अंग्रेजी शराब से तुम्हें नहला देता, जेबों में नोट भर देता, लेकिन अब सोहनलाल ने गहरी सांस ली। अब तो ये हालत है कि सिगरेट पीने तक के पैसे नहीं है। फिक्र मत करो उस्ताद, हमारे होते हुए चिंता करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं। कहते हुए उसने जेब से सौ सौ के कुछ नोट निकालकर टेबल पर रख दिए। ये थोड़ा सा नजराना है, कल किसी मोटे मुर्गी का गला काट कर मोटा माल दूंगा। सोहनलाल ने विचार भरी निगाहों से नोटों को देखा, फिर टेबल पर पड़े अपने पैकेट में से सिगरेट निकाल कर सुलगाई। क्या नाम है तेरा? जग्गा। जग्गा? सोहनलाल ने लंबा कस खींचकर उसे देखा। बहुत जल्द मैं यहाँ पर अपना गैंग स्थापित करने जा रहा हूँ। बम्बई में भी खतरनाक गैंग, तब मैं तुझे याद रखूंगा। शुक्रिया उस्ताद। उस्ताद, थोड़ा सा माल मेरे पास भी है, दूसरा बोला। थोड़ा सा मेरे पास भी। फिर सबने नोट निकाल कर टेबल पर रख दिए। मैं तुम सबका ध्यान रखूंगा, कहते हुए सोहनलाल ने वो सारे नोट उठाए और अपने जेब में डाल लिए। फिर उठते हुए बोला, मुझे एक ज़रूरी काम याद आ गया है, अब कल मुलाकात होगी। ऐसी भी क्या जल्दी हो गई उस्ताद, ये अंग्रेजी शराब तो आपके लिए ही मंगाई है, और देखिए हम सब के लिए एक बोतल लेकर वहाँ आ पहुँचा।
सोहनलाल ने विचार भरी निगाहों से बोतल को देखा। मुझे अफसोस है कि मैं रुक नहीं सकता। आज रात मुझे पचास लाख के सोने की खेप मिलने वाली है, जिसे लेने जाना मेरे लिए निहायत ही ज़रूरी है। कहने के पश्चात उसने हाथ बढ़ाकर अंग्रेजी शराब की बोतल ले ली। मैं तुम्हारा दिल नहीं तोड़ना चाहता, बोतल ले जा रहा हूँ, फुर्सत में पी लूँगा। बोतल लिए सोहनलाल आगे बढ़ा ही था कि सामने से आते वो वेटर ने टोका, पैक के पैसे? सोहनलाल ने हाथ के अंगूठे से टेबल की ओर इशारा किया और आगे बढ़ गया। आंखों में विजयपूर्ण चमक लहरा रही थी। कमरे में प्रवेश करके सोहनलाल ने लाइट ऑन की और घड़ी में वक्त देखा। रात के बारह बज रहे थे। चेहरे पर धूर्तता पूर्ण मुस्कान थिरक रही थी। हाथ में थमी शराब की बोतल मेज पर रखी और सिगरेट सुलगाकर कस लिया। कमरे में टूटी फूटी चारपाई और एक तिपाई के अलावा कुछ नहीं था। पीछे खुलने वाली खिड़की गंदे नाले के साथ सटी हुई थी। इसी कारण हर समय कमरे की हवा में दुर्गंध व्याप्त रहती। सोहनलाल ने जेब से नोट निकालकर चारपाई पर रखे और उन्हें गिनने लगा। सौ सौ के इक्कीस नोट थे। सोहनलाल के होठों से हंसी उबल पड़ी। उसने नोट वापस जेब में रखे और तिपाई पर शराब की बोतल की सौ खोलकर उसे होठों से लगा लिया। अगले दिन सोहनलाल नहा धोकर जब बदबूदार कमरे से बाहर निकला तो दिन के ग्यारह बज रहे थे। उसने एक बढ़िया से रेस्टोरेंट में नाश्ता किया और बाजार की तरफ बढ़ गया। उसका इरादा दो जोड़ी कपड़े खरीदने का था। पिछले कई दिनों से इन्हीं कपड़ों को धो धोकर पहन रहा था। अब तो ये घिसने के पश्चात फटने को भी तैयार थे। बाजार तक पहुंचने में उसे आधा घंटा लग गया। यहाँ काफ़ी भीड़ थी। वो भीड़ में जगह बनाकर आगे बढ़ता हुआ अपनी मनपसंद की दुकान ढूंढने लगा। तभी पीछे से उसे धक्का लगा। वो बिजली की सी फुर्ती से घूमा और उसका एक कलाई पर जम गया, जिसकी कलाई उसके हाथ में थी। वो बीस बाईस बरस का हीरो टाइप युवक था। दोनों की आंखें मिली, किसी का ध्यान भी उन पर न था। क्यों खलीफा? सोहनलाल गुर्राया, जेब काटता है। नोटों का पुलंदा युवक की मुट्ठी में बंद हो चुका था। अगर सोहनलाल फुर्ती से उठकर उसकी कलाई न पकड़ पकड़ता तो अब तक तो वो इस भीड़ में जाने कहाँ गुम हो चुका होता।
छोड़ दे मेरा हाथ, युवक दांत खींच कर बोला। मेरे नोट मुझे वापस दे, सोहनलाल ने अपना स्वर खतरनाक बनाकर कहा। तभी युवक का दूसरा हाथ जेब में गया और उसने चाकू बाहर निकालकर सोहनलाल की कमर में लगा दिया। सोहनलाल का शरीर जोर से कांपा, चेहरे पर हल्की सी सफेदी उभर आई। अगर किसी की निगाह उन पर पड़ी तो आंखें दूसरी तरफ फेर ली। चाकू हटा ले, मेरी जेब में भरा हुआ रिवॉल्वर है, सोहनलाल गुर्राया। जेब में है ना? युवक दांत किटकिटा कर बोला। हाँ, चिंता मत कर, वो जेब में ही रहेगा और ये चाकू पूरा का पूरा तेरे अंदर घुस जाएगा। मेरी कलाई छोड़ दे। युवक का स्वर खतरनाक हो गया था। शायद तुझे नजर नहीं आ रहा, मेरी उंगली रिवॉल्वर के ट्रिगर पर है। तभी चाकू की नोक सोहनलाल की कमर में चुभी। सोहनलाल ने घबराकर उसकी कलाई छोड़ दी। युवक नोटों सहित भीड़ में गुम हो गया। आज सोहनलाल ने बार में प्रवेश किया तो दस बज रहे थे। चारों तरफ अंधेरा छा चुका था। भीतर लाइट जगमगा रही थी। सोहनलाल दो कदम ही आगे बढ़ा होगा कि कल वाले पांचों युवक में से दो फौरन उसके पास पहुंच गए। आओ उस्ताद, आज तो देर कर दी, एक ने खुशामदी भरे स्वर में कहा। सोहनलाल बिना उनकी ओर देखे हॉल में निगाह दौड़ाता हुआ बोला, आज दोपहर में शहर से बाहर चला गया था, क्योंकि यहाँ अपना गैंग तैयार करना है, इसलिए भाग दौड़ करनी पड़ रही है। बहुत प्यास लग रही है, यहाँ कहीं ठंडा पानी नहीं है? सोहनलाल अपने गले पर हाथ फेर कर बोला। तुम चलो उस्ताद, मैं बहुत बढ़िया पैग बना कर लाता हूँ, सारी प्यास रफू चक्कर हो जाएगी। कहने के साथ ही वो बार काउंटर की तरफ बढ़ गया। आओ उस्ताद, मेरे साथ आओ। कहाँ? वहाँ सामने टेबल पर, उसने खीसे निफोड़ कर कहा। मेरे कुछ और दोस्त भी वहाँ पर बैठे हैं, सोचा आपसे मिलाकर उनके भाग्य भी जगा दूं। सोहनलाल ने निगाहें घुमाकर देखा तो एक बारगी सकपका उठा। बहुत सारी टेबलों को आपस में मिलाकर तीस फुट लंबी टेबल बना रखी थी। उसके आसपास कुर्सियों की लाइनें लगी हुई थी, जिन पर करीब पच्चीस व्यक्ति मौजूद थे और अधिकांश उसकी तरफ ही देख रहे थे। जाहिर है वो सब यहाँ के छठे हुए बदमाश होंगे।
सोहनलाल ने अपने सामने खड़े व्यक्ति को देखा। तुमने मुझसे पूछे बिना मेरा परिचय सबको क्यों दिया? सोहनलाल गुर्राया। सोहनलाल के चेहरे के भाव देखते ही उसका गुलाबी चेहरा सफेद पड़ गया। मुस्कुराती आंखों में भय सिमट आया। होठ भद्दे अंदाज में मुड़ गए। लोहा गर्म देखकर सोहनलाल ने चोट की और दायां हाथ घूसे की शक्ल में घुमा दिया, जो कि उसके चेहरे से जा टकराया। वो चीख होठों में दबाकर दो कदम लड़खड़ाकर पीछे हो गया। सोहनलाल ने पुनः हाथ उठाया। मुझे माफ कर दो उस्ताद। वो फौरन दोनों हाथ जोड़कर गिड़गिड़ा उठा। सोहनलाल का आधा उठा हुआ हाथ रुका, फिर नीचे आ गया। थोड़ी छाती फूलकर कुप्पा हो गई, कुछ गर्दन अकड़ गई। आइंदा मेरे से संबंधित जो भी काम हो सोचकर करना, सोहनलाल ने खतरनाक स्वर में कहा। फिर उनकी पीठ थपथपा कर बोला, चलो टेबल पर चलते हैं, मैं काम में कम पब्लिसिटी चाहता हूँ। अगर पुलिस को मालूम हो गया कि मैं सोहनलाल हूँ तो मुझे यहाँ से भागना पड़ेगा। गलती हो गई उस्ताद, फिर कभी ऐसी गलती नहीं होगी। इस दो मिनट के वक्त के बीच ही सबकी निगाहें सोहनलाल पर टिक चुकी थी। शायद सोहनलाल के पास खड़ा व्यक्ति कोई नामामूली हस्ती नहीं थी और उसका इस तरह घूसा खाकर सोहनलाल के सामने हाथ जोड़ना ही जाहिर करता था कि सोहनलाल कोई बड़ा मगरमच्छ है। वहाँ मौजूद सब सोहनलाल को पैनी निगाहों से देख रहे थे। सोहनलाल शाही चाल से उस व्यक्ति के साथ चलता हुआ टेबल की तरफ बढ़ा। उसके दोनों हाथ कुछ इस तरह से आगे पीछे हो रहे थे जैसे हैंगर पर लटकी कमीज की बाहें तेज हवा में झूल रही हो। तभी पैग लाने वाला सामने आ खड़ा हुआ। उसने एक हाथ से पैग पकड़ा था और दूसरे हाथ की हथेली को ट्रे का रूप दिया हुआ था। उस्ताद, प्यास को फौरन भगा देने वाला स्पेशल पैग। सोहनलाल ने पैग को देखा, विचारपूर्ण मुद्रा में क्षण भर सोचा, फिर हाथ बढ़ाकर पैग उठाया और एक ही सांस में समाप्त करके खाली पैक उसके वापस थमाया, फिर हथेली से होठों को साफ किया। मजा आया उस्ताद? हाँ, बहुत ज़्यादा आया, सोहनलाल ने लापरवाही से कह उठा। एक और लेकर आओ, एक पैक पीकर प्यास और बढ़ गई है। अभी लाया उस्ताद। तेजी से पुनः बार की तरफ बढ़ गया। सोहनलाल उसके साथ पुनः टेबल की तरफ बढ़ने लगा। उस्ताद, आज तो लोग आपसे मिलने वाले हैं। उनमें से हर कोई अपने इलाके का खतरनाक दादा है। लोग तो उनका नाम सुनकर ही कांपते हैं। पुलिस वाले इनसे दूर रहने में ही अपना भला समझते हैं, और चाहे जो भी हो। सोहनलाल उसकी बात काट कर बोला, इनमें से कोई भी मुझसे ज़्यादा खतरनाक नहीं हो सकता। हाँ उस्ताद, आपके सामने तो ये सब बच्चे हैं। आप अकेले हो तब ये लोग आपका मुकाबला नहीं कर सकते। उसने फौरन सहमति में सिर हिलाया। सोहनलाल की छाती पुनः चौड़ी हो गई। सोहनलाल के टेबल के पास पहुंचते ही एक ने सामने वाली कुर्सी को खींचा और आदर भरे स्वर में बोला, आओ उस्ताद, हम कब से आपका इंतजार कर रहे हैं। सोहनलाल ने देखा, उसके लिए बिल्कुल सामने वाली कुर्सी रखी गई थी, जहां से वो टेबल के गिर्द कुर्सियों पर बैठा हर एक का चेहरा आसानी से देख सकता था। उसने भी कुर्सी की पीठ पर हथेली थपथपाई, फिर जेब से सिगरेट निकालकर सुलगाने के पश्चात वो हिला और कुर्सियों पर बैठे व्यक्तियों के पास जाकर उनके चेहरे पर भरपूर निगाह डालने लगा। जिसकी भी सोहनलाल देखता वो आदर भाव से खड़ा हो जाता, जबकि हर कोई एक से एक बढ़कर खतरनाक दादा था। सबको देखने के बाद सोहनलाल वापस अपनी कुर्सी पर आ बैठा। अब सोहनलाल हॉल में बैठे अन्य बदमाशों की उत्सुकता का केंद्र बन गया था। सबकी आश्चर्यपूर्ण दृष्टि उस पर ही थी। इसी बीच सोहनलाल दूसरा स्पेशल पैग भी पी चुका था और उसे तीसरा पैग लाने को भेज दिया था। सिगरेट का सुलगया टोटा उसके पास खड़े बदमाशों को थमा दिया, जिसने फौरन आगे बढ़कर उसे एस्ट्रे में मसल दिया।
उन लोगों को यहाँ क्यों इकट्ठा किया गया है? सोहनलाल ने बेहद शांत स्वर में अपने पास खड़े व्यक्ति से पूछा। उस्ताद, जब इन्होंने आपके बारे में सुना तो हर कोई आपसे मिलने को बेचैन हो उठा, सो ये आपके दर्शन करने आ गए। सोहनलाल ने गंभीरता से सिर हिलाया। एक जेब कतरे का हुलिया सुनो, सोहनलाल बोला। कहो उस्ताद, बाईस चौबीस साल की उम्र होगी, पतला लंबा घुंघराले बाल, जब बोलता है तो नीचे के दांत नजर आते हैं। आज उसने सफ़ेद रंग के कपड़े पहन रखे थे। उसने मेरी जेब काटी है। जब मैंने रिवॉल्वर निकालकर उसे शूट करना चाहा तो उसने चाकू का इस्तेमाल किया। भीड़ बहुत थी, इसलिए मैंने रिवॉल्वर का इस्तेमाल नहीं किया। ये घटना कहाँ हुई? ग्रांड रोड पर ग्यारह के आसपास का वक्त होगा। इतना सुनते ही वहां बैठे दादाओं में से एक दादा उठ खड़ा हुआ। उस्ताद, ग्रांड रोड ग्रांड रोड मेरा इलाका है। अगर आप मुझे आधे घंटे का वक्त दे दो तो मैं आपकी जेब काटने वालों को यहाँ हाजिर कर दूंगा। क्या नाम है तुम्हारा? सोमनाथ। हम्म, ठीक है, मैं तुम लोगों की काबिलियत देखना चाहता हूँ। सोहनलाल ने उसे देखकर एहसान भरे स्वर में कहा। Thanks उस्ताद। कहने के पश्चात वो तेजी से एक तरफ को बढ़ गया। उसके जाने के बाद सोहनलाल ने सब पर सरसरी निगाह डालकर कहा, आप सब लोगों से मिलकर मुझे वास्तव में खुशी हुई, क्योंकि ये हमारी पहली मुलाकात है, इसलिए आज छोटा सा जश्न होगा। कहने के पश्चात उसने पास खड़े बदमाशों को देखा। जश्न का प्रबंध करो। अभी लो उस्ताद। वो तेजी से बार काउंटर की तरफ बढ़ गया। इतने में सोहनलाल का तीसरा स्पेशल पैग आ गया। कुछ ही देर में टेबल पर शराब की बारह अंग्रेजी बोतलें सज गई। फिर महफिल गर्म हुई। शराब पेट में जाने लगी और मुंह से शब्दों की बौछार। अब तक जो सोहनलाल के व्यक्तित्व के कारण दबे से थे, वो खुलकर बातें करने लगे। सोहनलाल उन्हें अपने खास किस्से बताने लगा, जिसे सुनने वाले दांतों तले उंगलियां दबा रहे थे। बोतलें खाली होती जा रही थी। महफिले का रंग अब सिर पर चढ़कर बोलने की कोशिश कर रहा था। तभी सोमनाथ वहां आ पहुंचा। उसके साथ चार दादा थे, जिनके बीच वो जेब कतरा युवक घिरा हुआ था, जिसने सुबह सोहनलाल की जेब काटी थी। उस्ताद, सोमनाथ सोहनलाल के पास पहुंचकर बोला, यही था वो लड़का जिसने आपकी जेब काटी और आपको चाकू दिखाया था। जेब काटने वाला युवक थर थर कांपने लगा। उसने एक ही निगाह में पहचान लिया कि शहर के बड़े बड़े दादा वहां मौजूद थे और सोहनलाल की ही ताजपोशी में लगे हुए थे। आंखों के सामने उसे अपनी मौत दिखाई देने लगी। सोहनलाल ने शराब का गिलास टेबल पर रखा और आंखें मिचमिचाकर सोमनाथ को देखने के पश्चात युवक को देखा। हाँ, साला यही था जिसने मुझे चूहा समझकर चाकू मेरी कमर में लगाया था। क्यों बेटे, अब क्या हाल है? उन नोटों से कितनी ऐश की। सोहनलाल शराब के नशे में आंखें नचाकर का उठा। नौसिखिए की औलाद। सोमनाथ ने एक हाथ से उसके सिर के बाल पकड़े और दूसरा हाथ झापट के तौर पर उसके चेहरे पर जमा दिया। उस्ताद की जेब काटता है, तेरी ये हिम्मत। बालों का खिंचाव पूरे वेग से पड़ा, चेहरे पर थप्पड़ और उसके समझ में मौत का खौफ। इन सब बातों ने उसे पहले ही अधमरा कर दिया था। शरीर का दर्द लिए वो गिरा और तड़प कर उठते हुए उसने सोहनलाल के पाँव को पकड़ लिया। चेहरे पर करुणा टपक रही थी। मुझे माफ कर दो, ये सब अनजाने में हुआ है, मुझे मालूम नहीं था। आप हम सब के खुदा है, एक बार मुझे माफ कर दीजिए, जिंदगी भर आपके पाँव धोकर पीता रहूंगा। कहने के साथ ही उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। इससे पहले कि सोहनलाल कुछ कहता, सोमनाथ ने पुनः उसके बाल पकड़े और उसे खड़ा करके दरिंदगी भरे स्वर में बोला, उस्ताद का माल निकाल हरामजादे। युवक ने कांपते हाथों से पैंट की जेब से नोट निकाले और उस्ताद की तरफ बढ़ाए। मुझे नहीं, उस्ताद के चरणों में डाली ने। युवक ने फौरन हंसकर सारे नोट सोहनलाल के पैरों के पास रख दिए। उसका पूरा जिस्म थर थर कांप रहा था। अन्य बदमाशों ने फौरन नोट उठाकर सोहनलाल के सामने टेबल पर रख दिए। सोहनलाल का सीना क्षण प्रति क्षण चौड़ा होता जा रहा था, गर्दन ऊंची उठती जा रही थी। उस नोट उठाकर अपनी जेब में डाल लिए। मैं तुमसे बहुत खुश हूँ सोमनाथ। Thank you उस्ताद। सोहनलाल के सामने झुकता हुआ सोमनाथ बोला, आप कभी मुझे सेवा का मौका दे तो मैं खुद को भाग्यशाली समझूंगा। सोहनलाल ने अपने हाथों से शराब गिलास में डाली और गिलास सोमनाथ की तरफ बढ़ाते हुए मुस्कुराया। जिससे मैं बहुत खुश होता हूँ उसे अपने हाथों से जाम बनाकर पिलाता हूँ। शुक्रिया उस्ताद। सोमनाथ ने झुककर दोनों हाथों से गिलास इस तरह थामा जैसे भगवान उसे अमृत दे रहे हो। फिर सोहनलाल ने अपना गिलास खाली किया और युवक से बोला, क्यों बे, क्या नाम है तेरा?
सुंदर, सुंदरलाल, वो सूखे होठों पर जीभ फेर कर का उठा। सुंदर, सोहनलाल ने बड़बड़ा कर कहा, कब से कर रहा ये जेब काटने का धंधा? ब, ब, बचपन से। चाकू कब से जेब में रखना शुरू किया? च, चार साल हो गए। कभी किसी को मारा भी है? नहीं, सिर्फ डराता हूँ। क्षण भर के लिए सोहनलाल को दिन में हुई चाकू की चुभन याद आ गई, जो सुंदर के दबाने से कमर में चुभी थी। बोल, अब तेरा क्या किया जाए? म-, मुझे मा-, माफ कर, तूने उस्ताद पर चाकू उठाया है। सोमनाथ गरज उठा, तुझे माफ नहीं किया जा सकता। फिर वो पलट कर साथ आए चार दादा से बोला, इस हरामजादे को यहाँ से ले जाओ और इसके टुकड़े करके इसकी लाश किसी नाले में फेंक दो। नहीं, नहीं! सुंदर के होठों से चीख निकली, जैसे अभी से ही उसे जिह्वा किया जा रहा हो, और सोमनाथ के पांव से लिपट गया। सोमनाथ ने जोर से टांगों को झटका दिया तो सुंदर छिटक कर दूर जा गिरा। उसकी सिसकियां बराबर गूंज रही थी। सोमनाथ के आदेश पर चारों दादों ने सुंदर को जकड़ लिया। अरे भाई, क्यों गुस्सा कर रहे हो? सोहनलाल मुंह बनाकर सोमनाथ से कहने लगा, छोड़ दो बेचारे को, उसका तो धंधा ही जेब काटने का है, और फिर मेरे मुंह पर तो नहीं लिखा है कि मैं वो सोहनलाल हूँ। सोहनलाल के इशारे पर चारों दादों ने उसे छोड़ दिया। सुंदर सिसकता फपकता सोहनलाल के पाँव में आ गिरा। सोहनलाल ने उसके सिर पर हाथ फेरा और प्यार से बोला, चल उठ, बच्चों की तरह रोया नहीं करते। अब ये कुर्सी ला मेरे शागिर्द के लिए। सोहनलाल ने पास खड़े बदमाश को देखा। अगले ही पल वहां कुर्सी हाजिर हो गई। सोहनलाल ने उसे कुर्सी पर बिठाया और टेबल पर पड़ा शराब का गिलास सुंदर के हाथ में थमा दिया। सुंदर के चेहरे का रंग वापस लौटने लगा। बात आई गई हो गई। महफिल वापस अपने रंग पर लौटने लगी। खाली होने के साथ साथ नई बोतलें टेबल पर आ गई और फिर सोहनलाल अपनी बीती गैंगस्टर जिंदगी के कारनामे शान से बताने लगा। सुनने वाले के सिर रबड़ की गुड़ियों की भांति नीचे ऊपर हो रहे थे। सोहनलाल की हैसियत शाही मेहमान जैसी हो चुकी थी।
रात के एक बजे सोहनलाल बार से बाहर निकला तो उसकी जेब में नोटों का काफ़ी मोटा पुलंदा था। कल वाले पांचों बदमाशों ने नोटों का बंडल उसे भेंट किया था, महज इसलिए कि जब वो अपना गैंग स्थापित करे तो उन्हें भी उसमें शामिल कर ले। बाहर निकलते समय साथ में सुंदर भी था। ठंडी हवा के झोंकों के कारण शराब का नशा छटने लगा। उस्ताद, सुंदर दबे स्वर में बोला, आज आपने रहम ना किया होता तो मैं तो अब तक तो मर चुका होता। अब छोड़, मुर्दों की तरह बातें ना कर। सोहनलाल ने उसके कंधे पर हाथ मारा। ये बता, जेब में कितना माल है? मा, माल तीन चार सौ रुपया होगा उस्ताद। निकाल। सुंदर ने जेब से नोट निकालकर सोहनलाल की हथेली पर रखे। सोहनलाल ने नोटों को अपने जेब में डालकर कहा, रात बहुत हो गई है, अब जा, घर जाकर सो, मुझे भी नींद आ रही है। सोहनलाल ने उसकी पीठ थपथपाई और अपने रास्ते पर बढ़ गया। अगले दिन सुबह सोहनलाल नहा धोकर तैयार हुआ और बाहर आकर कल वाले बढ़िया रेस्टोरेंट में नाश्ता करने के पश्चात वो मार्केट की ओर बढ़ गया ताकि कुछ जोड़ी कपड़े खरीद सके। कल तो जेब कतरे सुंदर के कारण कपड़े खरीदने का काम अधूरा रह गया था। आज कल की अपेक्षा कहीं ज़्यादा उसकी जेब में नोट मौजूद थे, इसलिए दिल को आखिर तक तसल्ली थी। कपड़े खरीदने के पश्चात वो यूं ही मार्केट में घूमता रहा। नाई की दुकान से सेब बनवाई और दोपहर को थ्री स्टार होटल में लंच करने के पश्चात आपस अपने बदबूदार कमरे में आ गया। बदन पर पड़े घिसे मैले कुचले कपड़े उतारकर उसने पिछली तरफ की खिड़की खोलकर गंदे नाले में फेंका और नहाकर नए कपड़े पहन लिए। अब उसके चेहरे पर राहत के भाव दिखाई देने लगे। उसने सिगरेट सुलगाई और चारपाई पर अधलेटा सा होकर कस लेने लगा। तभी उसकी निगाह जूतों पर पड़ी जो कि घिसकर बदसूरत हो रहे थे। मन ही मन उसने फैसला किया कि बाहर निकलते ही जूते भी नहीं खरीदेगा। अभी इन्हीं विचारों में वो खोया हुआ था कि उसके कानों में जूतों की आहट पड़ने लगी। उसने सिर घुमाया और खुले दरवाजे की तरफ देखने लगा। अगले मिनट ही दरवाजे पर पैंतीस बरस के आकर्षक व्यक्तित्व का चेहरा दिखाई दिया। सोहनलाल फौरन उछलकर खड़ा हो गया। एक ही निगाह में उसने पहचान लिया कि आने वाले की जेब में रिवॉल्वर मौजूद है। हर ओर से वो सेहतमंद लग रहा था। बदन पर कमीज और पैंट थी। शारीरिक तौर पर सोहनलाल उससे आधा था।
किसके दरवाजे पर खड़े हो प्यारे भाई? सोहनलाल स्थिर स्वर में बोला। आपके, उसने शांत स्वर में जवाब दिया। हम्म। सोहनलाल ने उसे देखते हुए सिर हिलाया। जानते हो मैं कौन हूं? जी हाँ। बिना जाने मैं भला यहाँ आने की गुस्ताखी कैसे कर सकता हूँ? आप बंबई के मशहूर गैंगस्टर साहब सोहन लाल है। सोहनलाल की आंखें सिकुड़ गई। फिर उसकी निगाह आगंतुक की जेब पर जा टिकी, जहां रिवॉल्वर होने का स्पष्ट आभास हो रहा था। तुम्हारा नाम? सोहनलाल ने सिगरेट का गहरा कस लिया। महेंद्र चंद्र। महेश चंद्र। अब तुम्हें क्या चाहिए? मैं आपको लेने आया हूं, महेश चंद्र ने शालीन स्वर में कहा। साला कह तो ऐसा रहा है कि लेने आया हूं जैसे यमराज ने भेजा हो। सोहनलाल ने उसे देखकर बुरा सा मुंह बनाया। अगर तू मेरे नाम के साथ साथ मेरा काम जानता है तो ये भी जानता होगा कि सोहनलाल को बिना उसकी मर्जी के कहीं ले जाना कोई मामूली बात नहीं है। महेश चंद्र ने संजीदगी से सिर हिलाया। मुझे मालूम है सोहनलाल जी, मैं आपसे कोई जोर जबरदस्ती नहीं कर रहा और न ही ऐसा कुछ करने का इरादा है। दरअसल एक मिनट, सोहनलाल ने उसे टोका। पहले अपनी जेब में पड़ा रिवॉल्वर जरा इधर सरका दे। महेश चंद्र ने फौरन जेब से रिवॉल्वर निकाला और सोहनलाल की तरफ उछाल दिया। सोहनलाल ने रिवॉल्वर लपका, उसे उलट पलट कर देखा, फिर खिड़की के पास पहुंचकर चेंबर खोलते हुए उसकी सारी गोलियां नाले में फेंक दी। तत्पश्चात रिवॉल्वर बंद करके उसे महेश चंद्र की तरफ उछाल दिया। आइंदा किसी से पहली बार मिलने आओ तो खाली रिवॉल्वर साथ ले जाया करो। अगर मेरी बात नहीं समझे तो फिर किसी दिन समझा दूंगा। जी मैं समझ गया, महेश चंद्र शांत स्वर में बोला। अब से मैं ऐसा ही करूंगा। बात क्या है बच्चे, बहुत शराफत से मेरी बातें समझे जा रहे हो। सोहनलाल के होठ सिकुड़े और माथे पर बल पड़ गए। महेश चंद्र मुस्कुराया। दरअसल आप बहुत पहुंचे हुए इंसान हैं। बंबई के अंडरवर्ल्ड में आपका नाम हर समय गूंजता रहता है, इसलिए आपकी किसी बात को इनकार करके मैं आपके क्रोध का शिकार नहीं होना चाहता, उसने शांत और स्थिर लहजे में कहा। सोहनलाल की छाती थोड़ी चौड़ी हुई और गर्दन चंद सेंटीमीटर ऊंची हो गई। समाप्त हो रही सिगरेट फेंक कर नई सुलगा ली। हाँ, अब बोलो, तुम कुछ कहने जा रहे थे?
जी, मैं श्रीमान तीरथराम पहवा का कमांडो हूँ। तीरथराम पहवा, ये क्या बला है? जैसी आपकी बम्बई के अंडरवर्ल्ड में पोजीशन है, कुछ वैसे ही पोजीशन श्रीमान तीरथराम पहवा की इस शहर में है। सोहनलाल ने थूक गले में निकली, बदन बदन थोड़ा सा सिकुड़ गया। तो पहवा साहब ने आपको लाने के लिए मुझे भेजा है। सोहनलाल ने फौरन दो तीन कस लिए। चेहरे पर से कई भाव आकर गुजर गए। चेहरा पत्थर की तरह भावहीन था। अगर मैं ना चलना चाहूँ तो आपकी मर्जी, मुझे जोर जबरदस्ती करने का हुक्म नहीं है। फिर आपके साथ कौन बेवकूफ़ जोर जबरदस्ती करना चाहेगा? आप तो अकेले में ही एक गैंग के बराबर है। सोहनलाल की छाती पुनः फूलने को हुई कि पिचक गई। आंखों के सामने तीरथराम पाहवा का काल्पनिक खौफनाक चेहरा उभर आया। काम क्या है? सोहनलाल लापरवाही लापरवाही दर्शाते हुए बोला, इस बारे में मुझे कोई खबर नहीं। हम्म। सोहनलाल गहरी सोच में डूब गया। महेश चंद्र खामोशी से दरवाजे की चौखट के पास खड़ा रहा। वहां कई पल तक गहरी शांति व्याप्त रही। आपके सामने कोई कठिनाई है तो मुझसे कहिए, शायद मैं आपके काम आ सकूं। सोहनलाल को गहरी सोच में डूबे देखकर महेश चंद्र ने कहा। सोहनलाल ने गर्दन टेढ़ी की, फिर नकारात्मक ढंग से सिर हिलाते हुए कहा, नहीं, कोई कठिनाई नहीं। वैसे भी मैं अपनी कठिनाइयाँ खुद ही हल करता हूँ। चलो, मैं तीरथराम पहवा से मिलने के लिए तैयार हूँ। जाना कैसे होगा? बाहर आपकी सेवा के लिए कार और पहवा साहब के तीन कमांडो खड़े हैं, आइए, महेश चंद्र ने आदर भरे स्वर में कहा। सोहनलाल के होठों से गहरी सांस निकली और महेश चंद्र के साथ हो गया। न जाना या इनकार करना भी उसके हक में ठीक नहीं था। इस बात का एहसास सोहनलाल को था ही। रास्ते में कार रुकवाकर सोहनलाल ने बढ़िया से जूते खरीदे और शान से चलता हुआ वापस कार में आ बैठा। कार पुनः आगे बढ़ गई। आधे घंटे के पश्चात कार शहर के खूबसूरत फाइव स्टार होटल जय गणेश के अहाते में जा रुकी। कार रुकते ही बिजली की सी तेजी से चारों कमांडो बाहर निकले और अदब से खड़े हो गए। सोहनलाल ने बिना किसी उतावलेपन से बाहर निकलकर सिगरेट सुलगाने के पश्चात सिर उठाकर होटल की ऊंचाई को देखा।
नियोन लाइन पर जय गणेश होटल लिखा दे रहा था। कहाँ चलना है? सोहनलाल ने महेश चंद को देखा। मीनार पर पावा साहब आपका इंतजार कर रहे हैं। सोहनलाल ने सिर हिलाया और खुद ही आगे की तरफ बढ़ने लगा। चारों कमांडो बराबर उसके साथ साये के समान थे। होटल के प्रवेश द्वार से भीतर प्रवेश करते ही सामने बहुत बड़ा हॉल रिसेप्शन के रूप में सजा हुआ था। कीमती सोफे, नर्म गद्देदार कालीन, छत और दीवारों की सजावट तो देखते ही बनती थी। तीन रिसेप्शन काउंटर दिखाई दे रहे थे जहां बेहद खूबसूरत युवतियां सेवा के लिए तत्पर थी। सोहनलाल के चारों कमांडो कोने में बनी लिफ्ट के पास ले गए, जिस पर लिखा प्राइवेट शब्द दूर से ही चमक रहा था। वो सब लिफ्ट में प्रवेश हुए और लिफ्ट ऊपर की तरफ बढ़ने लगी। एक मिनट के पश्चात लिफ्ट रुकी और सब बाहर आ गए। ये लंबी और खूबसूरत चमचमाती गैलरी थी। तभी एक गनमैन वहां पहुंचा। उसे देखकर महेश चंद्र सोहनलाल से बोला, सर आपको तलाशी देनी होगी। क्यों? सोहनलाल के माथे पर बल पड़ गए। पहवा साहब के पास हर किसी को तलाशी के पश्चात ही पहुंचाया जाता है। यहाँ का बहुत पुराना नियम है। अगर मैं तलाशी न दूं तो तो आपका पहवा साहब से मिलना संभव नहीं। तुम शायद भूल रहे हो कि मैं पहवा साहब से मिलने का ख्वाहिशमंद नहीं था, बल्कि तुम्हारे पहवा साहब मुझसे मिलना चाहते हैं। जिस दिन मैं अपने मर्जी से मिलने आऊँगा तब अवश्य मैं अपनी तलाशी देना पसंद करूँगा। कम से कम अब यानी इस समय में तलाशी देना जरूरी नहीं समझता, सोहनलाल दृढ़ स्वर में बोला। महेश चंद के चेहरे पर विवशता और कसमकस के भाव व्यक्त हो गए। सर, ये बेहद मामूली सी बात है। अगर आप तुम्हारे लिए मामूली बात हो सकती है, लेकिन सोहनलाल के लिए नहीं। सोहनलाल उखाड़ कर बोला, मेरा वक्त बर्बाद ना करो और मुझे बाहर छोड़ा। महेश चंद्र होठ काटता हुआ विचारपूर्ण मुद्रा में खड़ा रहा। तुम चाहो तो पहवा साहब से बात कर सकते हो, सोहनलाल ने कहा। शायद अब करनी ही पड़ेगी, जबकि मैं ऐसा नहीं चाहता था। इन्हें ले आओ महेश। तभी गैलरी में न दिखाई देने वाले स्पीकरों में से भारी आवाज निकालकर उनके कानों में पड़ी। सारे कमांडो एकाएक अटेंशन हो गए। यस सर, महेश चंद्र ने अलर्ट स्वर में कहा।
स्क्रीन पर चारों कमांडो और सोहनलाल दिखाई दे रहे थे। फिर तीन कमांडो गनमैन के साथ वापस चले गए और महेश सोहनलाल को साथ लिए गैलरी में सीधा आगे बढ़ने लगा। ये देखकर तीरथराम पावा ने हाथ बढ़ाकर टेबल पर लगा स्विच ऑन किया और कुर्सी से टेक लगाकर झूलने लगा। सामने तीस फुट लंबी और इतनी ही चौड़ी टेबल पर काफ़ी सारा साजो सामान रखा हुआ था, जिनमें एक रंग बिरंगा बटनों का स्विच बोर्ड था, जिनमें एक स्विच दबाते ही रोशन स्क्रीन हो चुकी थी। टेलीफोन टेबल पर मौजूद थे। कुछ फाइलें करीने से लगा रखी थी तथा कुछ ज़रूरत का सामान यहाँ मौजूद था। तीरथराम पावा साठ वर्षीय आकर्षक व्यक्तित्व का मालिक था। सिर पर बहुत कम बाल थे और वो सारे सफ़ेद हो चुके थे। उसके हाथ पांव से ही चुस्ती फुर्ती झलकती थी। पिछले बीस सालों से वो अंडरवर्ल्ड का बादशाह बना बैठा था। पाहवा ने टेबल पर मौजूद स्विच बोर्ड का एक बटन दबाया तो पचास फुट दूर ठीक सामने दिखाई दे रहा मजबूत दरवाजा खामोशी से खुल गया। अगले पल वहां पर महेश सोहनलाल के साथ नजर आया। फिर सोहनलाल भीतर प्रवेश कर गया और दरवाजा बंद हो गया। महेश ने भीतर आने की चेष्टा न की। सोहनलाल हैरानी से सजे हुए खूबसूरत हॉल कमरे को देखने लगा। तीरथराम पाहवा शांति से उसे देख रहा था। फिर वो अपनी जगह से उठा और आगे बढ़कर दीवार पर लगा बटन दबाया। शीशे के बड़े बड़े दरवाजे पर बड़े पर्दे खामोशी से एक तरफ सरक गए। फिर दो क्षण को ऐसा लगा जैसे जादू के जोर पर सारा शहर सामने आ गया हो। नीचे आदमी और वाहन किन्हीं कीड़े मकोड़े की तरह लग रहे थे। सामने गगनचुंबी इमारतें सिर उठाए खड़ी थी। इतने ऊंचे से शहर को देखना वास्तव में अच्छा लगता था। सोहनलाल अभी तक पाहवा का चेहरा न देख पाया था। उसके चेहरे पर कई तरह के भाव आ जा रहे थे, जिसमें भय, घबराहट और कंपन भी मौजूद था। वो काफ़ी देर तक पाहवा को देखता रहा। जब पाहवा न पलटा तो सोहनलाल उसके करीब जा पहुंचा। फर्श पर गद्देदार कालीन होने की वजह।
सुई के बराबर भी कदमों की आवाज न हुई, परंतु सोहनलाल को हैरान रह जाना पड़ा जब उसके पास पहुंचते ही तीरथराम पाहवा ने भारी स्वर में पूछा, कौन हो तुम? सोहनलाल को अपना गला खुश्क होता हुआ महसूस हुआ। बस इस बात को हर क्षण याद रख रहा था कि सामने खड़ा शख्स अंडरवर्ल्ड का सबसे बड़ा दादा है। इस शहर में इसकी बात टालना किसी के बस का नहीं था और वो उसी के सामने खड़ा है। बेहद कठिनाइयों के पश्चात सोहनलाल अपना चेहरा सामान्य बना पाया, परंतु भीतरी हालत से सिर्फ वही वाकिफ था। कौन हो तुम? तीरथराम पाहवा का स्वर पुनः गूंजा, परंतु सोहनलाल उसी प्रकार स्थिर खड़ा उसकी पीठ पर निगाहें जमाए रहा। तीरथराम पाहवा ने दोनों हाथ अपनी पीठ पर बांधे और पलटकर सोहनलाल को घूरने लगा। सोहनलाल यथासंभव चेष्टा के पश्चात उससे निगाहें मिलाने में कामयाब रहा। पाहवा का चेहरा पत्थर के मानिंद सख्त हो चुका था। तुम जानते हो कि तुम इस वक्त किसके सामने खड़े हो? तीरथराम पाहवा बर्फ के समान स्वर में बोला। तीरथराम पाहवा के, सोहनलाल ने शांत स्वर में कहा, तुम इस समय एक ऐसे इंसान के सामने खड़े हो जो इस शहर पर हुकूमत करता है और इस समय तुम भी शहर में रहने वाले एक मामूली इंसान हो। सोहनलाल कुछ क्षण तो अपलक पाहवा का सुर्ख चेहरा देखता रह गया। हैरानी है, सोहनलाल एकाएक व्यंग से हंसा। इस शहर पर हुकूमत करने वाला इंसान का मुझसे क्या काम पड़ गया जो अपने कमांडो भेजकर तुम्हें तुम्हारी हर बात का जवाब मिलेगा। पाहवा पूर्वता स्वर में बोला, पहले मेरी बात का उत्तर दो, कौन हो तुम? बात तो तुम ऐसे कर रहे हो जैसे तुम्हें मालूम ना हो। सोहनलाल के चेहरे पर क्रोध उमड़ आया। बच्चों की तरह सवाल मत पूछो पाहवा। तीरथराम पाहवा के चेहरे पर कई तरह के भाव आकर गुजर गए। वो टटोलने वाली निगाहों से सोहनलाल को देखने लगा। ये आंखें फाड़ फाड़ कर क्या देख रहे हो? सोहनलाल उखड़े अंदाज में बोला। तुम सोहनलाल हो? सरासर हूं, सोहनलाल एक एक शब्द को चबाकर बोला।
कौन से सोहनलाल? जो हैसियत तुम्हारी इस शहर में है, इससे कई गुना ज़्यादा हैसियत सिर्फ दो महीने पहले बम्बई में मेरी थी। शायद उड़ते उड़ते तुमने बम्बई के अंडरवर्ल्ड से सोहनलाल की हस्ती के बारे में सुना हो। मेरा अपना गैंग था। पूरे हिंदुस्तान में मुझसे खतरनाक गैंगस्टर आज तक पैदा नहीं हुआ। सोहनलाल सख्त स्वर में बोला, ये तुम्हारा ख्याल है, लेकिन मेरा नहीं। हो सकता है मैं तुमसे भी ज़्यादा खतरनाक इंसान होने को छोड़ो, मतलब की बात करो, मुझे यहाँ क्यों बुलाया गया है? तीरथराम पाहवा अपनी जगह से हिला और वापस कुर्सी पर आ बैठा। निगाहें बराबर सोहनलाल पर टिकी हुई थी। तुम साबित कर सकते हो कि तुम ही बम्बई के अंडरवर्ल्ड के बादशाह सोहनलाल हो? पाहवा ने शांत स्वर में कहा। मुझे क्या जरूरत पड़ी है जो साबित करता फिरूं? जरूरत है क्योंकि तुम बम्बई के अंडरवर्ल्ड के बादशाह थे। पुलिस से मुठभेड़ में तुम्हारा गैंग समाप्त हो गया। यहाँ तक कि पुलिस ने तुम्हारे मरे की तस्वीर देश के सारे अखबारों में छापी, लेकिन तुम पुनः जिंदा होकर सामने आ गए। कोई बात नहीं, हो सकता है पुलिस ने किसी और की लाश को तुम्हारी लाश समझ लिया हो और तुम बच निकले। अब सबसे बड़ा सवाल तो ये उठता है कि तुम बंबई से सैकड़ों मील दूर यहाँ क्या कर रहे हो? वहाँ तुम्हारे इशारे पर पता नहीं पता नहीं हिलता था। गैंग समाप्त हो जाने के पश्चात भी तुम किसी से भी सहायता लेकर पुनः पहले वाली स्थिति में सामने आ सकते थे, फिर बादशाह बन सकते थे, लेकिन तुम बंबई से भाग निकले। यही सबसे कमजोर कड़ी है तुम्हारी कहानी में। सोहनलाल ने शांति से सिगरेट सुलगाई, परंतु उसे ऐसा लग रहा था जिसको उसकी उंगलियां जोरों से कांप रही हो। वो आगे बढ़ा और कुर्सी पर बैठकर एक साथ कुछ कस खींचे। उसकी आंखें बता रही थी कि वो तेजी से सोच रहा है। तीरथराम पाहवा ध्यानपूर्वक उसके चेहरे पर आने वाले भाव को देख रहा था। जिस कड़ी को तुम कमजोर कह रहे हो वही सबसे मजबूत है। पाहवा प्रश्न भरी निगाहों से उसे देखने लगा। तुमने अवतार सिंह का नाम सुना है मिस्टर तीरथराम पाहवा? हाँ सुना है। तो फिर ये भी जानते होंगे कि वो भी बंबई का बहुत बड़ा दादा है और उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश यही रही कि वो बंबई अंडरवर्ल्ड का सबसे बड़ा दादा बने। हर सुबह शाम वो मेरे मरने की मिन्नतें मांगता था, यानी मेरे मरने के बाद ही वो दादा अंडरवर्ल्ड का बादशाह बन सकता था, उससे पहले नहीं। और मुझे मारना उसके बस का नहीं था।
इस बात से हम दोनों भली भांति वाकिफ थे। सोहनलाल ने सर्द स्वर में कहा, तुम कहना क्या चाहते हो? सुनते जाओ। जब पुलिस से मेरी निर्णायक मुठभेड़ हुई तो उसे सुनहरा अवसर मिल गया। जाने कौन सी बुरी घड़ी थी। मुठभेड़ में मेरा गैंग समाप्त हो गया और मैं किसी तरह अपनी जान बचा गया। पुलिस ने जाने किसकी लाश को मेरी समझकर मशहूर कर दिया कि मैं मारा गया हूँ। तब मैं अजीब सी मुसीबत में फंस गया। मेरा गैंग समाप्त हो चुका था, मैं अकेला था। तभी मुझे खबर मिली कि अंडरवर्ल्ड में मेरी जगह अवतार सिंह ने ले ली है। ये सब बारह घंटों में हो गया। अब अगर मैं अवतार सिंह से टक्कर लेने के लिए पुनः अपना गैंग स्थापित करने की चेष्टा करता तो तब तक मेरे जिंदा होने की खबर चारों तरफ फैल जाती। अवतार मेरी हत्या के लिए पूरी बम्बई में पहरा बिठा देता और पुलिस भी मेरी बात में बैठ जाती। यानी कि कुछ कर गुजरने से पहले ही मैं पुलिस का या अवतार सिंह के किसी हरामजादे की गोली का शिकार हो जाता, क्योंकि उससे टक्कर लेने के लिए मेरे पास पर्याप्त साधन नहीं थे। इसलिए खामखा मैंने मौत के मुंह में कूदना मुनासिब नहीं समझा और चुपचाप बम्बई से निकलकर इस शहर में आ गया। अगर तुम्हें मेरी ये कहानी भी कमज़ोर लगी हो तो नई कहानी सुना देता हूँ, शायद वो कमज़ोर ना लगे और तुम्हें विश्वास आ जाए कि बम्बई के अंडरवर्ल्ड का बादशाह दो महीने पहले तक मैं ही था। आखिरी शब्द सोहनलाल ने व्यंग से कहे। उसके व्यंग पर पहले तो कोई तकलीफ ना हुई। उसने टेबल की दराज में से सिगार निकाला और उसे सुलगाकर गहरा कस लिया। मेरा ये मतलब नहीं था कि तुम ओ सोहनलाल हो ही नहीं। राम पावा के होठों पर अजीब सी मुस्कान आ गई। दरअसल मैं खुद को विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि मैं तुम्हारे मामले में कोई धोखा तो नहीं खा रहा। तो अब विश्वास आ गया? नहीं, अभी भी नहीं, बिल्कुल नहीं। पावा हंस पड़ा। तुमने अपने सोहनलाल होने तक जुबानी पेश किए हैं, कोई सबूत पेश नहीं किया। सोहनलाल उसे घूरने लगा। इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं मिस्टर पाहवा। अगर बम्बई में तुम इसी तरह मेरे सामने आते तो यकीनन मैं भी ऐसा ही करता, हर तरह से अपना पूरा इत्मीनान करता। वैसे जब तुम्हें विश्वास आ जाएगा कि मैं ही वो सोहनलाल हूँ तो तब तुम मेरा क्या करोगे? मुझे यहाँ क्यों बुलाया गया है?
तीरथराम पाहवा ने सिगार का कस लेने के पश्चात बेहद शांति से कहा, हाँ, जब मुझे विश्वास आ जाएगा कि तुम ही वो सोहनलाल हो तो मैं तुम्हारे सामने बहुत बढ़िया ऑफर रखूंगा। मैं समझा नहीं। सोहनलाल के माथे पर बल पड़ गए। दरअसल इस शहर में दो गैंग जबरदस्त शक्ति के साथ उभरे हैं। उनकी हरकतें बता रही हैं कि वो कभी भी मेरे खिलाफ खड़े हो सकते हैं। मेरे पास जबरदस्त लड़ाके हैं जो शहर में खून का दरिया बहा सकते हैं। अभी मैं इन बातों पर विचार कर ही रहा था कि तुम्हारे बारे में खबर सुनी, फिर सोचा कि तुम भी मेरे साथ काम करो तो मेरी शक्ति बहुत बढ़ जाएगी। तुम चुटकियों में उन दोनों गैंग्स को मसल सकते हो, यानी कि सारा काम तुम बखूबी संभाल सकते हो। मुझे परेशानी नहीं उठानी पड़ेगी। वैसे भी मैं दो एक दिन में विलायत जा रहा हूँ, वहाँ मेरा लड़का पढ़ता है, वो किसी कानूनी पचड़े में फंस गया है। सोहनलाल का दिल जोर जोर से उछलने लगा, चेहरा भावहीन रहा। फौरन सिगरेट होठों में फंसाकर तीन चार कस खींचे। अब तुम क्या करना चाहते हो? मैं अपनी तसल्ली करना चाहूंगा कि तुम वही सोहनलाल हो। कैसे करोगे? आज शाम की फ्लाइट से मैं अपना आदमी बंबई भेजूंगा जो किसी प्रकार तुम्हारी तस्वीर हासिल करेगा। उस तस्वीर को देखकर मुझे तुम्हारी बात पर विश्वास हो जाएगा। सोहनलाल के गले में बहुत बड़ा कांटा चुभने लगा। अगर मैं कहूं कि मैं तुम्हारे साथ मिलकर काम नहीं करना चाहता तो गलत बात। तीरथराम पाहवा स्थिर स्वर में बोला, मुझे इनकार सुनने की आदत नहीं है। इस दुनिया में ऐसा कोई इंसान नहीं जो मुझे इनकार करने के पश्चात जिंदा रहा हो। आगे तुम्हारी मर्जी। सोहनलाल के जिस्म में ठंडी सिहरन दौड़ती चली गई। ये तुम बहुत गलत कर रहे हो। मत भूलो कि तुम्हारे सामने कोई ऐरा गैरा नहीं, बंबई में आतंक फैला देने वाला सोहनलाल खड़ा है। मैं चाहूं तो इस शहर में भी आतंक फैला सकता हूं, तुम्हारे सिंहासन की टांगे तोड़ सकता हूं। तुम कल्पना भी नहीं कर सकते कि मैं क्या-क्या कर सकता हूं। तुम सोहनलाल हो, तभी तो मैं तुम्हारे शब्दों से शब्दों को सह रहा हूं। तीरथराम पाहवा की आवाज सख्त हो गई। कोई और यहां पर आकर इस बदतमीजी से बोलता तो अब तक मर चुका होता। सोहनलाल का जोश ठंडा पड़ गया। सकपकाया सा वो पाहवा को देखने लगा। पाहवा कठोर निगाहों से उसे देखे जा रहा था। तभी कमरे में अजीब सी ध्वनि गूंजने लगी।
सोहनलाल चौंका। तुरंत तीरथराम पाहवा पर खास असर ना हुआ। उसने टेबल पर लगे बटनों में से एक बटन दबाया तो दरवाजा खुलता चला गया। महेश चंद्र भीतर आया और सामने आ खड़ा हुआ। सर, पाल देशमुख आपके आदेश का पालन करने से इनकार रहा है। हम्म तीरथराम पाहवा का स्वर एकाएक बेहद ठंडा हो गया। यही वो हमारे आदमियों को छोड़ने के लिए रजामंद नहीं। नो सर, महेश चंद्र ने कहा। उसने पहली गलती हमारे आदमियों को गिरफ्तार करके की, दूसरी गलती आपकी आज्ञा न मानकर की है। बेहतर होगा आप उस पर ऊपर से दबाव डलवाए ताकि। नहीं महेश, नहीं, पाहवा ने हाथ उठाकर हिलाया। ऐसे छोटे मोटे कामों के लिए हम किसी को तकलीफ नहीं देते। सुना है ई ई क्या नाम है? पाल देशमुख? हाँ देशमुख, बहुत ही शरीफ और फर्ज की राह पर जान देने वाला है। यस सर, कोई बात नहीं, इसे अपना फर्ज पूरा करने दो, हम अपना फर्ज पूरा करेंगे। वैसे इसका कोई सगा वगा है या नहीं? है सर, बूढ़ी माँ है, बीवी है और एक बच्चा है। बस इतना ही बहुत है। इन तीनों को गोलियों से उड़ा दो ताकि अन्य कोई पुलिस वाला तीरथराम पाहवा की ओर हमेशा पीट करके खड़ा हो। राइट सर, जाओ। महेश चंद्र पलटा और तेज तेज कदमों से बाहर निकल गया। सोहनलाल का गला खुश्क होने लगा। उसके सामने पाहवा ने बेहद शांत भाव से तीन को कत्ल करने का हुक्मनामा जाहिर कर दिया था और आज शाम को उसकी तस्वीर प्राप्त करने के लिए पाहवा अपने आदमी को बंबई भेज रहा था। सोहनलाल ने नई सिगरेट सुलगाकर गहरा कस लिया। मिस्टर तीरथराम पाहवा, सोहनलाल उठने के पश्चात स्थिर स्वर में बोला, मेरे ख्याल से हमें जो बात होनी थी हो चुकी। मैं अब यहाँ अपनी जरूरत नहीं समझता। तुम अपना आदमी बंबई भेज सकते हो ताकि वो मेरी तस्वीर लाए और तुम उस तस्वीर को देखकर मेरी बात की सच्चाई जान सको। मेरा ठिकाना तुम्हारे आदमी जानते हैं, जब जरूरत पड़े मुझे बुला लेना। अब मैं चलता हूँ। कहने के पश्चात सोहनलाल पाहवा को प्रश्न भरी निगाहों से देखने लगा। पाहवा के होठों पर एकाएक मुस्कान आ गई। हाँ हाँ, क्यों नहीं, तुम बेशक जा सकते हो, लेकिन किसी प्रकार की गड़बड़ करने की चेष्टा ना करना। हमेशा इस बात का ध्यान रखना कि तुम मेरी निगाहों में हो। सोहनलाल ने सिर हिलाया और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। सोहनलाल के जाने के पश्चात पाहवा ने रिसीवर उठाकर एक्सटेंशन दबाया। दूसरी तरफ से फौरन रिसीवर उठाया गया। जो आदमी अभी अभी मेरे ऑफिस से निकला है उस पर नजर रखो, उसका नाम सोहनलाल है। कहने के पश्चात तीरथराम पावा ने रिसीवर रख दिया। ईश्वरपाल देशमुख का दो कमरों का छोटा सा मकान था। पुलिस की नौकरी करके वो अपनी बूढ़ी माँ और बीवी बच्चे को पेट पाल रहा था। वो अपनी छोटी सी दुनिया में खुश था। पत्नी कंचन सावित्री का अवतार थी जैसे। सासू माँ को तो वो हमेशा सिर आंखों पर बिठाए रखती, जैसे वो उसकी ही माँ हो। ऐसी बहू पाकर ईश्वरपाल की माँ भी धन्य हो गई थी। ईश्वरपाल देशमुख इस समय ड्यूटी पर था। उसकी माँ नन्हे से बच्चे को उठाए उसे हंसाने की चेष्टा कर रही थी। कंचन किचन में अपनी सास के लिए चाय बना रही थी। बीता हुआ वक्त तो ठीक था, परंतु आने वाला वक्त उनके जेहन से कोसों दूर था। सब कुछ खत्म होने जा रहा है, इसका तो उन्हें गुमान भी नहीं था। तभी घर के ठीक सामने सफेद रंग की कार रुकी। ड्राइवर इत्मीनान से बीच में बैठा रहा। पिछली सीट पर बैठे दोनों व्यक्ति नीचे उतरे और शांत भाव से आगे बढ़ते हुए खुले दरवाजे से भीतर प्रवेश कर गए। सामने ही ईश्वरपाल की माँ फर्श पर बैठी बच्चे से खेल रही थी। वो दोनों को प्रश्न भरी निगाहों से देखने लगी। ईश्वर साहब है? नहीं बेटे, वो तो पुलिस स्टेशन में होगा, उससे मिलना है तो। अभागिन बूढ़ी अपने शब्द भी पूरे न कर सकी। दोनों ने रिवॉल्वरें निकाली और गोलियां चलानी शुरू कर दी। गोलियों की आवाज़ सुनकर कंचन चीखती हुई किचन से भागती हुई वहां पहुंची थी कि गोलियां उसके शरीर में भी धंस गई। बारूद की गंध वहां फैल चुकी थी। गोलियों के धमाके अभी तक गूंजते महसूस हो रहे थे। ईश्वरपाल देशमुख की बूढ़ी माँ, जवान बीवी और नन्हा सा बच्चा मौत के आगोश में सो चुके थे। खून से उनके शरीर और फर्श लथपथ हो चुका था। दोनों ने बेहद शांति से रिवॉल्वर जेब में डाली और बाहर निकल आए। गली मोहल्ले के लोगों ने सबने उन्हें देखा, परंतु किसी ने उनकी तरफ बढ़ने की कोशिश न की। आगे बढ़कर वो कार में बैठे और कार तेजी से आगे बढ़ गई। उसके बाद सारा इलाका ईश्वर देशमुख के मकान पर उमड़ने लगा। सबके चेहरे पर दहशत स्पष्ट देखी जा सकती थी। मकान को घेर कर तो सब खड़े थे, परंतु किसी ने भी भीतर जाने की चेष्टा न की।
Hello, Lal Chowk police station. Yes, मुझे ईश्वरपाल देशमुख से बात करनी है। Just hold on please. दो पल तक लाइन में खामोशी छाई रही। सोहनलाल रिसीवर पकड़कर होठ काटता हुआ पब्लिक टेलीफोन बूथ के फर्श पर जोर जोर से जूता मारने लगा। कदाचित बीतता हुआ एक एक पल उसे दिन के बराबर लग रहा था। हेलो, कौन? सोहनलाल का दिल धड़कने लगा। ईश्वरपाल देशमुख, आप कौन हैं? सब कुछ भूल कर पहले मेरी बात का उत्तर दो। तुमने तीरथ राम पहवा के कुछ चमचों को गिरफ्तार कर रखा है। हाँ, लेकिन उसने तुम्हें अपने आदमियों को छोड़ने को कहा और तुम नहीं माने। ठीक कहा आपने, लेकिन अब मेरी बात ध्यान से सुनो। तीरथ राम पाहवा ने मेरे सामने तुम्हारे परिवार को समाप्त करने का फरमान जारी किया है। क्या? तुम्हारे परिवार में बूढ़ी माँ, तुम्हारी बीवी और बच्चा है ना? हाँ हाँ। ईश्वरपाल देशमुख का स्वर एकाएक कांपने लगा। तो तुम कौन हो? मैं निहायत ही शरीफ इंसान हूँ और आदतन खून खराबा पसंद नहीं करता। बदकिस्मती से उस वक्त मैं पावा के पास ही था। अब जो होने वाला है तुम्हें बता दिया है। चाहो तो खुद को बर्बादी से। तुम्हारा नाम? ईश्वरपाल देशमुख एकाएक चीखा। उल्लू के पट्टे, जाकर पहले अपने परिवार को बचा। मेरे नाम का अचार डालेगा क्या? सोहनलाल ने दांत किटकिटा कर कहा और रिसीवर रखने के पश्चात आस्तीन से माथे का पसीना पोंछा और बूथ से बाहर निकल आया। दिन के तीन बज रहे थे। सूर्य पश्चिम की ओर जाने की तैयारियां कर रहा था। अब उसे भी इस शहर से कूच कर जाना था, क्योंकि तीरथ राम पाहवा ने अपना आदमी बंबई भेजकर सोहनलाल की तस्वीर मंगवानी थी, जो उसकी हो ही नहीं सकती थी, क्योंकि वो सोहनलाल था ही नहीं। अगर इस बात की जानकारी तीरथ राम पाहवा को हो जाती तो फिर उसका क्या अंजाम होने वाला था, ये वो अच्छी तरह से जानता था। इसलिए उसे अब हर हाल में इस शहर से कूच कर जाना था। सोहनलाल का मस्तिष्क तेजी से दौड़ रहा था। उसे इस शहर से फौरन निकल जाना था, जबकि तीरथ राम पाहवा ने खास तौर से चेतावनी दी थी कि वो हर समय उसकी निगरानी में रहेगा। तो क्या पाहवा का कोई आदमी उसके आसपास मंडरा रहा है?
सोहनलाल सतर्कता से इधर उधर देखने लगा। वहाँ काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी और इनमें कोई भी उसकी निगरानी करता हो सकता था। सोहनलाल ने चौराहे से टैक्सी पकड़ी और एक खास दिशा में चलने को कहा। सोहनलाल ने सोचा कि मुमकिन है पहवा ने खाली उसे डराने के लिए ये कहा हो। खैर, जो भी होगा अभी सामने आ जाएगा। पंद्रह मिनट के पश्चात टैक्सी सुनसान इलाके में पहुंच चुकी थी। सोहनलाल टैक्सी के पीछे लगी हरे रंग की कार की पहचान गया था कि वो लगातार टैक्सी के पीछे है। टैक्सी किसी फोन बूथ के पास रोकना, सोहनलाल ने गंभीर स्वर में कहा और सिगरेट सुलगाकर कस लेने लगा। कुछ देर बाद टैक्सी बूथ के बाहर जाकर रुकी। सोहनलाल नीचे उतरा और बिना दाएं बाएं देखे बूथ में प्रवेश करके रिसीवर उठाया और डायल घुमाने लगा। उसी समय पीछे आ रही हरे रंग की कार फर्राटे से आगे निकल गई। सोहनलाल ने रिसीवर रखा और वापस टैक्सी में जा बैठा। तभी उसकी निगाह सामने सीधी खाली सड़क पर पड़ी। कोई तीन सौ गज के फासले पर हरे रंग की वो कार रुकी हुई थी। वापस चलो ड्राइवर, सोहनलाल ने सिगरेट का कस लेकर कहा। ड्राइवर ने फौरन टैक्सी घुमाई और पूरी रफ्तार से दौड़ाने लगा। सड़क खाली थी। सोहनलाल ने पलट कर देखा, हरे रंग की कार बराबर उसके पीछे आ रही थी। वो सूख रहे होठों पर जीभ फेर कर सामने देखने लगा। उसकी आंखों से जाहिर हो रहा था कि उसका दिमाग तेजी से दौड़ रहा है। रह रह कर चेहरे पर तनाव की रेखाएं उजागर हो रही थी। टैक्सी में बैठे बैठे ही उसने किराया चुकता किया और भीड़ भाड़ वाली जगह पर उतर गया। उतरने से पहले वो शहर से निकल जाने की योजना बना चुका था। दोनों हाथ जेबों में डाले वो बाजार में लापरवाही से टहलता रहा। आधा घंटा उसने यूं ही व्यतीत किया। फिर एक ऐसी दुकान में प्रवेश कर गया जहां से ड्रामा, नाटक वगैरह हारा का सामान मिलता था। उसने वहां से बिल्कुल असली लगने वाला नकली रिवॉल्वर खरीदा और उसे जेब में डालकर वो बाहर आ गया। दो कदम चलने के पश्चात वो तुरंत पलटा और दुकान में इस तरह प्रवेश कर गया जैसे वहां कुछ भूल आया हो। फिर वो तूफान की भांति दुकान के दूसरे रास्ते से बाहर निकला और लगभग भागने की सी गति से चलने लगा। उसका पीछा कौन सा व्यक्ति कर रहा है ये जानने में उसने खामखा वक्त बर्बाद नहीं किया। भीड़ में कुछ उल्टे सीधे चक्कर काटने के पश्चात उसने टैक्सी पकड़ी और वहां से पाँच सात मील दूर उतरकर पैदल ही आगे बढ़ गया। फिर उसे रेस्टोरेंट दिखाई दिया।
तो वहां प्रवेश कर गया। वेटर की चाय वाटर टोस्ट लाने को कहकर सिगरेट सुलगा ली। उसके बैठने के पश्चात सात आठ आदमियों ने भीतर प्रवेश किया। उनमें से किसी ने भी तवज्जो नहीं दी कि सोहनलाल क्या कर रहा है और सोहनलाल ने जरा भी परवाह नहीं की कि रेस्टोरेंट में आने वाले में से कोई उसे देख रहा है या नहीं। सोहनलाल को देखने पर महसूस हो रहा था कि उसके लिए कुछ समय सबसे अहम काम सिर्फ चाय पीना था। बटर टोस्ट खाने के पश्चात ये सोहनलाल की पांचवी चाय थी। उसे सर्व करने वाले वेटर के चेहरे पर परेशानी सी उभरने लगी थी कि साला चाय पर चाय मंगवाया जा रहा है। कोई एक घंटा बीतने के पश्चात सोहनलाल ने वेटर को इशारे से पास बुलाकर बिल चुकता किया और पाँच रुपए टिप देने के पश्चात बाहर निकल आया। सिगरेट सुलगाकर उसने तीन चार कस एक साथ लिए और पलटकर रेस्टोरेंट के मुख्य द्वार को देखा, जहां से तीन व्यक्ति निकले। दो ने उसे देखा भी, फिर वो अपने अपने रास्ते पर बढ़ गए। सोहनलाल लापरवाही से भरी चाल से चलने लगा। कुछ आगे जाने के पश्चात सड़क के दोनों ओर दुकानें शुरू हो गई। एक साड़ी की दुकान से उसने लाल सुर्ख साड़ी और लाल ही रेडीमेड ब्लाउज खरीदा। फिर रेडीमेड कपड़ों की दुकान से ड्राइवर की सफ़ेद यूनिफॉर्म ले ली। इसके साथ साथ ही वो आसपास भी देखता रहा था। आखिरकार उसे वो व्यक्ति नजर आ गया जो साए के समान उसके पीछे था। वो तीस साल की उम्र का होगा। सिर पर पुलिसियों की तरह छोटे छोटे बाल थे। तंग मोदी की पैंट के नीचे हंटर शू पहन रखे थे। ऊपर हाफ बाजू की कमीज थी। बदन गठा हुआ था। इसे उसने रेस्टोरेंट में बैठे भी देखा था और उसके बाहर निकलने के पश्चात यही व्यक्ति सबसे पहले बाहर निकला था और अब उसे यहाँ नजर आया था। सोहनलाल के चेहरे पर कोई भाव न आया। दोनों हाथों से पकड़े पैकेटों को संभालते हुए वो टैक्सी स्टैंड की तरफ बढ़ गया। टैक्सी में बैठने के तीन मिनट पश्चात ही उसे इस बात का एहसास हो गया कि काले रंग की एम्बेसडर कार उसका पीछा कर रही है। पहले हरे रंग की कार और अब काले रंग की, यानी उस पर निगाह रखने वाले एक नहीं एक से ज़्यादा व्यक्ति है।
तुम? सोहनलाल टैक्सी ड्राइवर से बोला, सौ रुपया कमाना चाहते हो? बिल्कुल साहब, लेकिन मुझे करना क्या होगा? पीछे काले रंग की कार आ रही है, उससे पीछा छुड़ाना है। टैक्सी ड्राइवर ने बैक मिरर में काले रंग की कार को निरीक्षण किया और फिर बोला, ठीक है साहब, आप सौ का नोट तैयार कर लीजिए। कहने के पश्चात टैक्सी ड्राइवर ने गाड़ी को गियर में बदलकर एक्सीलेटर पर पूरा पांव दबा दिया। सोहनलाल ने जेब में से सौ का नोट निकालकर हाथ में ले लिया और गाड़ी हवा से बातें करने लगी। शाम के आठ बज रहे थे। अंधेरा चारों तरफ फैल चुका था। शहर में चारों तरफ जगमगाहट होने लगी थी। सोहनलाल जानता था कि तीरथराम पाहवा इस शहर की हस्ती था, तगड़ी हस्ती। उसके आदमियों को धोखा देना कोई मामूली बात नहीं थी, लेकिन वो धोखा दे चुका था। अब इसका क्या अंजाम होने वाला था वो अच्छी तरह ये भी जानता था। वो ये भी जानता था कि बेसब्री से उसे तलाश किया जा रहा होगा और किसी भी समय वो तीरथराम पाहवा की गिरफ्त में वापस पहुंच सकता था। सोहनलाल पूरी सतर्कता के साथ लवर्स लेन में टहल रहा था। ये पतली और लंबी सड़क थी जिसके दोनों ओर जंगल था। क्योंकि उसका इस्तेमाल नहीं होता था, इसलिए सड़क पर लाइट का प्रबंध नहीं था। वहाँ घुप अंधेरा था और अंधेरा होने पर अवसर की तलाश में लड़के लड़कियां यहाँ आ जाते थे। कोई बात पर, कोई कार पर, कोई स्कूटर पर और मोटरसाइकिल पर। नौ बजने तक वहाँ अच्छा खासा तांता लग चुका था। जोड़े आ रहे थे, जा रहे थे। आखिरकार सोहनलाल को अपनी मनपसंद का जोड़ा मिल गया। नई फिएट कार में बैठे अपनी ड्यूटी भुगता रहे थे। लड़की बीस के पास थी और लड़का पच्चीस के। दोनों ही खूबसूरत थे। उनकी कार पेड़ों के झुरमुट में खड़ी थी। सोहनलाल सावधानी से आसपास देखता हुआ कार के पास पहुंचा और बिना क्षण गवाए ड्राइवर की सीट वाला डोर खोलकर कार के भीतर प्रवेश कर गया। पलक झपकते ही जेब से नकली रिवॉल्वर निकालकर उन पर तान दिया। दोनों पिछली सीट पर मौजूद थे, फौरन छिटक कर अलग हो गए।
चेहरे पर हड़बड़ाहट और बौखलाहट उभर आई, परंतु रिवॉल्वर को देखकर आंखें भय से फट गई। दोनों ने कसकर एक दूसरे को पकड़ लिया। उनके बदन थर थर कांपने आरंभ हो गए थे और चेहरे पीले पड़ गए। सोहनलाल रिवॉल्वर ताने बेहद शांति से उनके चेहरे देखता रहा। कुछ देर तक वहां चुप्पी छाई रही। लड़के लड़की का आतंक चरम सीमा पर पहुंच गया तो सोहनलाल ने अपनी आवाज में दरिंदगी भर कर कहा, अगर चिल्लाने की कोशिश की तो मैं तुम दोनों को शूट कर दूंगा और किसी को मालूम भी नहीं होगा, क्योंकि रिवॉल्वर में साइलेंसर लगा हुआ है, गोली की आवाज़ भी नहीं आएगी। अरे रिवॉल्वर को क्या घूर रहे हो, साइलेंसर तुम्हें दिखाई नहीं देगा। ये रिवॉल्वर का बिल्कुल ही नया मॉडल है, साइलेंसर इसके बीच में ही फिट है। कहो तो गोली चलाकर दिखाऊं। लड़की के कंठ से घुटी घुटी सी चीख निकली और उसने भय से लड़के को दोनों बाहों में जकड़ लिया। दोनों डर और दहशत से थर थर कांप रहे थे। हमारे पास कुछ नहीं है, जो है वो तुम्हें दे, दे देते हैं, लड़के साहस करके कहा। नहीं बच्चों, तुम मुझे गलत समझ रहे हो, मैं कोई लुटेरा नहीं हूँ। सोहनलाल की आवाज़ एकाएक मुलायम हो गई। दरअसल मैं तो खुद मुसीबत में फंसा इंसान हूँ। कुछ खतरनाक लोग मेरे पीछे पड़े हैं, वो मेरी जान लेना चाहते हैं और मेरी तलाश में शहर का चप्पा चप्पा छान रहे हैं। मैं इस शहर से बाहर निकलना चाहता हूँ और तुम दोनों मेरी सहायता कर सकते हो। म, म, मैं समझा नहीं, आ, आप क्या कह रहे हैं? वक्त आने पर सब कुछ समझा दूंगा। आज रात तुम दोनों को मेरे साथ साथ रहना होगा। कोई चालाकी की तो मैं तुम दोनों को गोली मार दूंगा। न, नहीं, हम कोई चालाकी नहीं करेंगे, लड़का घबरा कर बोला। ये तो बहुत अच्छी बात कही तुमने, क्योंकि मैं जब भी किसी का कत्ल करता हूँ तो यूँ मुझे बहुत दुख होता है। अब तुम यहाँ आ जाओ और मैं लड़की के साथ पिछली सीट पर बैठ जाऊंगा। नहीं, लड़की के कंठ से चीख निकली। क्या नहीं? सोहनलाल गुर्राया। लड़की की घिघी बन गई। लड़का घबरा उठा। आप फिक्र ना करें, ये घबरा गई है, अभी ठीक हो जाएगी, लड़के ने शीघ्रता से कहा। वो डर रहा था कि सोहन लाल कहीं गोली ना मार दे। तुम आगे आओ, सोहन लाल क्रोध से बोला। लड़का फौरन कार के भीतर ही सीट पार करके आगे आया और सोहन लाल पिछली सीट पर पहुंच गया।
लड़की सहम कर सीट के कोने में सिमट गई। कार स्टार्ट करो और यहाँ से निकलो। लड़के ने कार स्टार्ट करके बैक की और फिर तेज रफ्तार से चलाते हुए लवर्स लेन से बाहर खुली सड़क पर आ गया। तुम दोनों का क्या रिश्ता है? शादी का प्रोग्राम है या खाली पिल्ली मौज मस्ती हो रही है? सोहनलाल ने शांत भाव से पूछा। शादी करने वाले हैं, लड़के ने सूखे होठों पर जीभ फेर कर कहा। दस मिनट तक सोहनलाल के बताए रास्ते पर चलकर कार रुक गई। सोहनलाल ने आसपास देखा, ये शहर की सबसे उजाड़ जगह थी। तुम नीचे उतरो और वो सामने पुलिया के पीछे कुछ पैकेट पड़े हैं, उन्हें लेकर आओ। मेरी तरफ क्या देख रहे हो, जल्दी करो। लड़का दरवाजा खोलकर तेज तेज कदमों से पुलिया की तरफ बढ़ गया। सोहन लाल ने लड़की को देखा। अकेली होने पर वो थर थर कांपने लगी थी। घबराओ नहीं बेटी, मैं तुम्हारे बाप के बराबर हूँ। मुसीबत ना होता तो तुम दोनों की तरफ आंख उठाकर भी ना देखता। लड़की गहरी सांसें लेने लगी। लड़का पुलिया के पीछे पड़े पैकेट उठाकर ले आया। सोहनलाल ने पैकेट थामे और एक डिब्बा लड़की की तरफ बढ़ाकर बोला, इसमें दुल्हन की साड़ी, पेटीकोट और ब्लाउज है, इसे ले जाओ और बिना कोई सवाल किए पेड़ों के पीछे जाकर पहन आओ। एक बात का ध्यान रखना, अगर तुमने भागने की कोशिश की तो मैं तेरे आशिक को गोलियों से भून दूंगा और तेरे आशिक ने भागने की कोशिश की तो मैं तुझे गोलियों से भून दूंगा। तीसरे, अगर तुम दोनों ने भागने की चेष्टा की तो मैं तुम दोनों को गोलियों से भून दूंगा। लड़की ने सूखे होठों पर जीभ फेरी और डिब्बा थामे बाहर निकलकर सामने दिखाई दे रहे पेड़ों की तरफ बढ़ गई। ज, ज, जल्दी आना। लड़के के गले से बड़ा सा कांटा चुभ रहा था। लड़की के जाने के बाद सोहनलाल हाथ में रिवॉल्वर लिए कार के नीचे उतर आया। फिर रिवॉल्वर दांतों में दबाया और अपने कपड़े उतारने के पश्चात ड्राइवर वाली वो वर्दी पहनी तथा सिर पर वर्दी से मैच करती टोपी पहन ली। कुछ ही देर में लड़की सुर्ख साड़ी और ब्लाउज पहने वहां आ गई। गुड, सोहनलाल ने प्रसन्नता से लड़के से कहा।
अब तुम कार ले जाओ और इसे फूलों से सजाकर ऐसे ला दो जैसे ब्याह के पश्चात डोली सजी कार होती है। लड़का सिर हिलाकर कार में बैठा कि सोहन लाल ने कहा, तुम्हें याद है ना कि अगर तुम वापस ना आए तो मैं क्या करूँगा? हाँ, तो तुम लड़की को मार दोगे। गुड, तुम्हारी यादाश्त अच्छी है। पुलिस को इन्फॉर्म करने पर भी यही हासिल होगा। मैं कुछ नहीं करूँगा, आधे घंटे में वापस आ जाऊंगा। तुम्हारी मर्जी है, आना हो तो आ जाना, नहीं तो घर जाकर सो जाना। लड़का कार तेजी से आगे बढ़ाकर ले गया। सोहनलाल कमर पर हाथ बांधे बेचैनी से टहलने लगा। लड़की चंद कदम दूर पेड़ से टेक लगाकर सोहनलाल को देखती रही। अब उसे विश्वास हो रहा था कि सोहनलाल किसी और तरह का नुकसान नहीं पहुंचाएगा, उसे सिर्फ अपने काम से मतलब है। आधे घंटे में लड़का कार को फूलों से सजाकर ले आया। सोहनलाल को राहत मिली, वरना उसे शक था कि कहीं लड़का उड़न छू ना हो जाए। चलो अब किसी ब्यूटी पार्लर जाकर इस लड़की पर दुल्हन का मेकअप कराना है, इसे बिल्कुल दुल्हन के जैसे सजाना है। आखिर क्या चल रहा था सोहनलाल के दिमाग में? पाहवा के आदमी से बचने के लिए सोहनलाल क्या तरकीब अपनाने वाला था और इन दोनों की मदद से सोहनलाल आखिर खुद को कैसे बचा सकता था? क्या तीरथ राम पाहवा से सोहल खुद को बचा पाएगा? तीरथ राम पाहवा और सोहनलाल की ये जंग आगे कौन सी मोड़ लेती है, आप लोग सुनिएगा इसी नॉवेल की अगली कड़ी में। आदरणीय श्रोता, तो ये थी हमारी आज की उपन्यास की पहली एपिसोड Story With Arun पर। अभी आप लोग जिस उपन्यास का वाचन सुन रहे थे उस उपन्यास का नाम था aatank ke badal। सस्पेंस, थ्रिलर और मिस्ट्री से भरिपूर्ण इस उपन्यास की आगे की कथानक इसके दूसरे एपिसोड में आप लोग सुनेंगे, जिसे लेकर आऊँगा मैं Arun giri कल के एपिसोड में। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में आप अपनी मन की बात, अपनी सलाह सुझाव, अपना ओपिनियन और फीडबैक हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। कल फिर से मिलूंगा इसी उपन्यास की अगली कड़ी के साथ। तब तक के लिए दीजिए अपने प्रिय आरजे Arun giri को भी इजाज़त। नमस्कार।